हेलो डियर स्टूडेंट्स, तो स्वागत है आपका फार्मा एजुकेशन के सबसे बड़े digital platform GPAT DISCUSSION CENTER में। तो दोस्तों, जैसे कि आपने देखा ही है, पिछले बहुत सारे लेक्चर्स आप लोग देख ही चुके हैं कि हम लोगों ने प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की एक लेक्चर सीरीज स्टार्ट की है, जिसमें टैबलेट प्री फॉर्मुलेशन स्टडीज के, अ, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस को हम लोग डिस्कस कर, कर चुके हैं। और इससे पहले कैप्सूल्स, अ, टॉपिक से आए हुए प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस जैसे कि GPAT, GATE, NIPER, PHARMACIST, DRUG INSPECTOR exam, वो हम 4 पार्ट्स डिस्कस कर चुके हैं। आज हम फिफ्थ नंबर का पार्ट डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों यहाँ पर भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का लेक्चर और क्वेश्चन नंबर 1 से यहाँ पर हम लोग शुरू कर रहे हैं आज का लेक्चर। तो क्वेश्चन नंबर 1 देख सकते हैं आप लोग, vitamin E is formulated and supplied is vitamin E, option A tablet, option B soft gelatin capsule, option C hard gelatin capsule और option D all of these. Vitamin E जो होता है एक, अ, फैट सॉल्युबल विटामिन होता है और इसको एज सच अगर हम बात करें तो ड्राई फॉर्म में हम यूज नहीं करते, इसको लिक्विड फॉर्म में यूज करते हैं, क्योंकि ये फैट सॉल्युबल विटामिन है, ऑब्वियस सी बात है फैट सॉल्युबल विटामिन है। तो अगर हम इसको देखें, थोड़ा सा इसको डिस्कस करें, तो इसको हम किसी ऑयल में, ठीक है ना, इसे किसी किसी ऑयल में फॉर्मुलेट करके हम लोग यूज करते हैं। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, किसमें, ऑयल में फॉर्मुलेट करके देते हैं, मतलब कुल मिला के बात ये सॉल्यूशन हो सकता है। क्या हो सकता है, सॉल्यूशन। तो सॉल्यूशन के हिसाब से देखें टैबलेट होगा नहीं, ठीक। हार्ड जिलेटिन कैप्सूल में हम किसी टाइप का लिक्विड प्रिपरेशन फिल नहीं करते, not filled the liquid preparation, किसी टाइप की लिक्विड प्रिपरेशन फिल नहीं करते। तो हमारे पास बचता है कौन सा ऑप्शन, बी ऑप्शन, जी हाँ, soft gelatin capsule. Soft gelatin capsule is the correct answer. और आपको पता भी, पता भी कि लिक्विड और पेस्ट टाइप की जो प्रिपरेशन रहती है, कैसी, लिक्विड एंड पेस्ट नेचर की जो प्रिपरेशन होती है वो आपके किसमें फिल की जाती है, सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल में फिल की जाती है। और आपकी विटामिन ई जो रहता है आपका लिक्विड फॉर्म में रहता है, इसलिए हम इसको किसमें फिल करेंगे, सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल में फिल करेंगे। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, B is the right answer. चलिए आंसर चेक कर लेते हैं पहले इसका। Yes, okay, B is the right answer. और ये सिक्किम डीआई एग्जाम में आया, आया था, तो हो सकता है कि there will be chances of the, uh, कि, uh, अनदर एग्जाम्स में भी ये पूछा जाए, तो इसलिए हमें इस टाइप के क्वेश्चंस की प्रैक्टिस बहुत जरूरी होती है। तो चलिए ये क्वेश्चन ध्यान रखिए कि विटामिन ई को हम सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल के फॉर्म में हम फॉर्मुलेट करते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, बात करते हैं कैप्सूल की ड्राइंग से रिलेटेड है और कौन से। चलिए, which one of the following drying method is commonly used in pharma industry for drying of soft shell capsule? Option A truck drying, option B fluid bed drying, option C vacuum drying and option D microwave drying.
चलिए, तो इसमें थोड़ा सा मैं इस क्वेश्चन पर थोड़ा सा बताना चाहूँगा कि ये क्वेश्चन हरियाणा डीसीओ एग्जाम 2019 में पूछा गया था। तो यहाँ पर पूछा गया था कि कीवर्ड देखते हैं हम, ड्राइंग मेथड के बारे में पूछा गया। किसके बारे में दोस्तों? ड्राइंग मेथड के बारे में पूछा गया। ये इसका कीवर्ड है, हमें याद रखना है दोस्तों। हमें कीवर्ड बहुत अच्छे से ध्यान रखना है किसी भी मेथड के, कि किसी भी क्वेश्चन का कीवर्ड हमें ध्यान देना है। तो ड्राइंग मेथड और किसके लिए ड्राइंग यूज कर रहे हैं हम? सॉफ्ट सेल कैप्सूल या कह सकते हैं सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल के लिए हम लोग ड्राइंग मेथड यूज कर रहे हैं। तो ध्यान दीजिएगा दोस्तों, यहां पर सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल सेल का अगर हम बात करें, shell manufacturing, filling, sealing and then drying. तो अगर हम बात करें सेल की मैन्युफैक्चर, फिलिंग और सीलिंग, ये तीनों प्रोसेस साइमल्टेनियस होती हैं और इसके बाद क्या होता है, इसका ड्राइंग प्रोसेस होती है। यहां पर यदि हम बात करें सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल सेल का, जो आपका शेल होता है, जब मैन्युफैक्चर हम करते हैं, फिलिंग करते हैं, सील करते हैं, शेल होता है काफी सॉफ्ट होता है, क्योंकि ये अगर हम बात करें तो ये वार्म जिलेटिन से प्रिपेयर कराया जाता है, वार्म जिलेटिन से प्रिपेयर किया जाता है, ribbon gelatin, rib, warm ribbon gelatin से इसको हम प्रिपेयर करते हैं, वार्म रिबन जिलेटिन से हम इसको प्रिपेयर करते हैं। ध्यान दीजिए कैसे, वार्म रिबन जिलेटिन से। तो इसमें एडेसिवनेस होगी, ऑब्वियस सी बात है, इसमें क्या होगा, एडेसिवनेस होगी। तो हम, हमको इसमें से ऐसी मेथड सिलेक्ट करनी है जिसमें कैप्सूल एक दूसरे के ऊपर स्टिक ना करें और लो टेम्परेचर पर, एक तरीके से बात करें लो टेम्परेचर पर हमारा ड्राइंग प्रोसेस हो जाए। देखिए ट्रक ड्राइंग या ट्रे ड्राइंग आपका हार्ड जिलेटिन कैप्सूल की आ, सेल की मैन्युफैक्चरिंग के लिए यूज करते हैं। फ्लूडाइज बेड ड्राइंग अगर हम यूज करेंगे तो हो सकता है कि कैप्सूल कैप्सूल आपस में एक दूसरे से स्टिक कर जाए इस तरीके से, क्योंकि फ्लूडाइज बेड ड्राइंग में क्या करते हैं, मटेरियल को सस्पेंडेड करते हैं। माइक्रोवेव वेव ड्राइंग बहुत ज्यादा इफेक्टिव मेथड नहीं है, तो बचता हमारे पास वैक्यूम ड्राइंग। वैक्यूम ड्राइंग वह मेथड होती है जिसके थ्रू, जिसके थ्रू हम कम टेम्परेचर पर प्रेशर का यूज करके वैक्यूम का अप्लाई, वैक्यूम अप्लाई करके क्या कर सकते हैं, हम सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल का, आ, कह सकते हैं कि हम, आ, सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल सेल का, आ, सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल का हम ड्राइंग प्रोसेस अचीव कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, सी, वैक्यूम ड्राइंग। चलिए देखते हैं, आंसर चेक करते हैं क्या होगा। Yes, C is the right answer. Next question पर चलते हैं, the pH range for capsule filling material. तो यहाँ पर रेंज पूछा गया है 2.5 टू 7.5, 2 टू 5, 2 टू 10, 5 टू 7.5। तो दोस्तों यहाँ पर हमें याद रखना है कि कैप्सूल में जो रेंज होती है, इस रेंज को आपको याद रखना पड़ेगा। रेंज जो होती है इसकी 2.5 से 7.5 होती है, मतलब एल्कलाइन एल्कलाइन मटेरियल से लेकर आप सॉरी स्लाइटली एल्कलाइन मटेरियल से लेकर आप एसिडिक मटेरियल को भी फिल कर सकते हो। तो एक पूरी की पूरी रेंज दी गई है। देखिए अकेला इसमें टू टू फाइव में क्या दिया हुआ है, केवल एसिडिक कैरेक्टर वाला मटेरियल फिल कर सकते हैं। तो ऐसा नहीं है कि कैप्सूल में आप एल्कलाइन मटेरियल फिल नहीं कर सकते, ठीक है, या फिर कह सकते हैं कि मटेरियल अगर जिस मटेरियल की पीएच कैसी होगी, अगर एल्कलाइन होगी तो क्या उसको फिल नहीं कर सकते, तो ये बी ऑप्शन के हिसाब से तो क्या हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा। टू टू टेन ये बहुत ज्यादा रेंज दी गई है, इस रेंज को हम फिल नहीं कर सकते। फाइव टू सेवन फाइव ये बहुत लो रेंज दी गई है, ये हाई रेंज है, मतलब वाइड रेंज हम बोल सकते हैं इसको, वाइड रेंज है, इतना रेंज का यूज नहीं करते। कैप्सूल जो शेल होता है हाई रेंज, मान लीजिए टेन है तो हाईली एल्कलाइन हो जाएगा, क्या हो जाएगा, हाईली एल्कलाइन। हाईली एल्कलाइन पर कैप्सूल सेल पर इफेक्ट पड़ सकता है, और टू मतलब क्या, हाईली एसिडिक होगा। तो बहुत ज्यादा एल्कलाइन नहीं होना चाहिए, बहुत ज्यादा एसिडिक नहीं होना चाहिए। इस तरीके के जो रेंज आप देख पा रहे हैं यहाँ पर 2.5 टू 7.5 ये करेक्ट है एकदम से। यहाँ पर भी अगर देखें 5 टू 7.5 तो यहाँ पर देखिए एक तरीके से न्यूट्रल के आसपास ही जा रहा है, ठीक है, फाइव टू, फाइव टू 7.5। तो यहाँ पर देखिए लोअर, अगर मान लीजिए 5 पीएच से कम वाला तो क्या उसको फिल नहीं करेंगे, फिल कर सकते हैं आप कहाँ तक, कहाँ तक 2.5 पीएच से लेकर 7.5 पीएच तक के मटेरियल को हम फिल कर सकते हैं। तो ऐसे मटेरियल जिनकी पीएच 2.5 से लेकर कहाँ तक होती है, 7.5 पीएच के बीच में होती है, तो इस मटेरियल को हम बड़ी आसानी के साथ हम इसमें फिल कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर जो करेक्ट आंसर होगा हमारा क्या होगा, A is the right answer. ध्यान से देखिएगा, A is the right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Micro encapsulation technique use for the, यहां पर पूछा गया है माइक्रो इनकैप्सुलेशन का ऑब्जेक्ट या कह सकते हैं significance. Taste masking, sustained release, reduction in the gastric irritation. जी हाँ, टेस्ट मास्किंग एंड, uh, कह सकते हैं फ्लेवर मास्किंग में काम करता है, क्योंकि आप अगर माइक्रो इनकैप्सुलेशन को देखें, माइक्रो कैप्सूल को देखें तो इस तरीके से एक क्या होता है आपका, uh, एक पॉलीमरिक शेल होता है और उसके अंदर आपका कोर मटेरियल इनकैप्सुलेटेड रहता है। ये शेल रहता है, ये जो कि पॉलीमेरिक होता है, <clears throat> shell कैसा, पॉलीमेरिक, और ये कैसा रहता है आपका कोर मटेरियल रहता है। क्या रहता है, कोर मटेरियल जिसमें आपकी ड्रग होती है। तो ड्रग का जो भी अनप्लीजेंट टेस्ट और ऑर्डर है वो मास्क हो जाए, क्योंकि सेल ने क्या कर दिया, इसको इनकैप्सुलेट करा लिया। तो A is the right answer. अब यहाँ पर पॉलीमर यूज कर रहे हैं तो पॉलीमर डेफिनेटली पॉलीमर क्या करेगा, पॉलीमर जब भी यूज करते हैं तो वो क्या करता है, रिलीज कैरेक्टरिस्टिक को मॉडिफाइड कर देता है। तो यहाँ पर क्या होगा, डेफिनेट सी बात है, सस्टेन्ड और कंट्रोल्ड रिलीज प्रोवाइड करेगा आपके प्रिपरेशन को। तो बी आंसर भी करेक्ट हो जाएगा। इसमें अगर देखें, बात करें तो जो रिलीज हो रहा है वो स्लो मैनर में हो रहा है। यहाँ से ड्रग का जो रिलीज होगा दोस्तों किसमें होगा, स्लो मैनर में होगा, स्लोली। तो स्लो मैनर में होगा तो क्या होगा, गैस्ट्रिक इरिटेशन के चांस बहुत कम होंगे।
गैस्ट्रिक इरिटेशन के चांस क्या होंगे, बहुत लेस होंगे। जैसे कि हम बात करें नॉर्मल कैप्सूल में बात करें तो यहाँ पर क्या होता है, जो आपका कैप्सूल सेल है सडनली क्या हो जाता है, डिसॉल्व हो जाता है। और सडनली डिसॉल्व होने के कारण क्या होता है, इसमें sudden release of drug, drug immediately release होती है। इमीडिएटली क्या होता है, इमीडिएट रिलीज ऑफ ड्रग होता है, तो जिसके कारण क्या होता है कि इरिटेशन कॉज हो सकता है। लेकिन, लेकिन इसके कारण ये इसमें स्लो रिलीज होने के कारण, माइक्रो कैप्सूल से स्लो रिलीज होने के कारण गैस्ट्रिक इरिटेशन क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा। साथ ही साथ ड्रग टॉक्सिसिटी, ड्रग टॉक्सिसिटी भी क्या हो जाती है, डिक्रीज हो जाती है। ध्यान दीजिएगा, ड्रग टॉक्सिसिटी भी क्या हो जाती है, डिग्री, डिक्रीज हो जाती है। इसके अलावा अगर हम एक और ऑब्जेक्ट्स के बारे में बात करें तो ये क्या होता है कि आपका ड्रग को physical, chemical and biological degradation से भी प्रिवेंट करता है, chemical, physical and biological degradation से बचाता है। कौन? आपका माइक्रो एनकैप्सुलेशन। सरफेस प्रॉपर्टीज को मॉडिफाइड कर देता है। इसके अलावा जो वोलेटाइल प्रिंसिपल होता है उसकी वोलेटिलिटी को कंट्रोल करता है, मतलब उसको वोलेटाइज होने नहीं देता। तो ये कुछ ऑब्जेक्ट है, इनमें से तीन ऑब्जेक्ट जो आपके ऑप्शन में taste masking, sustained release, reduction in gastric irritation, ये तीनों के तीनों, अ, कह सकते हैं गोल होते हैं माइक्रो एनकैप्सुलेशन के, तीनों के तीनों ऑब्जेक्ट होते हैं। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, डी। करेक्ट आंसर दोस्तों क्या हो जाएगा, डी। आई होप आपको माइक्रो एनकैप्सुलेशन के बारे में इस क्वेश्चन के थ्रू काफी कुछ चीजें समझ में आई होंगी। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, डी। यस, चलिए बढ़ते हैं आगे, आंसर चेक करते हैं, करेक्ट आंसर डी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में, the best choice of a diluent for stock powder. Powder के लिए अगर हम बात करें, देखिए क्वेश्चन सबसे पहले हम क्वेश्चन को पकड़ते हैं, ठीक, क्वेश्चन को देखते हैं। तो यहाँ पर पूछा गया है क्या आपका diluent for stock powder, stock powder के डाइल्यूएंट। तो क्वेश्चन किससे पूछा गया है, देखिए दोस्तों ध्यान दीजिएगा, डाइल्यूएंट से पूछा गया है। किससे? डाइल्यूएंट से पूछा गया क्वेश्चन है, तो हमें याद रखना है किस पे, डाइल्यूएंट से लिया गया क्वेश्चन है, ठीक है ना। Diluent for stock powder specially when preparing capsule. तो यदि कैप्सूल को आप प्रिपेयर कर रहे हो, ध्यान दीजिएगा, और स्टॉक पाउडर जो भी आपका स्टॉक पाउडर है, स्टॉक पाउडर उसको आप किसमें फिल कर रहे हो, स्टॉक पाउडर को आप किसमें लेकर फिल कर रहे हो, कैप्सूल में फिल कर रहे हो। स्टॉक पाउडर को ले जाकर आप किसमें फिल कर रहे हो, कैप्सूल में फिल कर रहे हो। तो इसके लिए पूछा गया है कि इनमें बेस्ट सूटेबल डाइल्यूएंट क्या होगा। तो दोस्तों जैसे कि आपको पता ही है, सर्वश्रेष्ठ निर्विवादित यूनिवर्सल जो डाइल्यूएंट अगर हम बात करें वो कौन सा होगा, ऑप्शन ए एस्कॉर्बिक एसिड या option B talc, option C starch और ऑप्शन डी लैक्टोज। तो देखिए एस्कॉर्बिक एसिड तो यहां पर मान के चलिए कि एंटीऑक्सीडेंट का काम करता है, आपको पता भी है, ठीक। यहां पर अगर टेल्क के बारे में बात करें तो ग्लाइडेंट या लुब्रिकेंट का काम करेगा। स्टार्च के बारे में बात करें तो ये डिसइंटीग्रेंट का काम करता है।
और जो लास्ट ऑप्शन बचता हमारे पास, जैसे कि आपको पता है, बेस्ट अगर मैं बोलूं बेस्ट लुब्रिक, बेस्ट डाइल्यूएंट कौन, तो लैक्टोज है। बेस्ट डाइल्यूएंट कौन है, लैक्टोज। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर कि कैप्सूल में स्टॉक पाउडर की फिलिंग के लिए अगर आपको डाइल्यूएंट यूज करना हो तो उसके लिए बेस्ट ऑप्शन चॉइस है आपके पास lactose. Yes, lactose is the correct answer. ठीक है, लैक्टोज क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा। देखिए ऑप्शन भी देखें, यहाँ पर कोई भी डाइल्यूएंट नहीं है, केवल एक ही डाइल्यूएंट है, वो भी लैक्टोज है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, डी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, करेक्ट आंसर डी है। The disintegration time as per the Indian pharmacopoeia for hard gelatin capsule and soft gelatin capsule. चलिए हार्ड जिलेटिन कैप्सूल और सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल का डिसइंटीग्रेशन टाइम पूछा गया है और रिस्पेक्टिवली पूछा है, hard gelatin and soft gelatin का। तो यहाँ पर हम रिकॉल करते हैं, ऑप्शंस पर जाने से पहले हम रिकॉल करते हैं इनके हार्ड जिलेटिन के और सॉफ्ट जिलेटिन के आपका डिसइंटीग्रेशन टाइम। तो मैं यहाँ पर एच जी सी और मैं भी ऑप्शंस भी नहीं दिखा रहा आपको, एस जी सी। तो आपको पता है हार्ड जिलेटिन कैप्सूल का disintegration time as compare to soft gelatin कम होता है, कितना होता है, ओनली थर्टी मिनट्स या कह सकते हैं हाफ आवर। और यदि हम बात करें सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल को देखें तो इसका डिसइंटीग्रेशन टाइम कितना होता है, सिक्सटी मिनट्स, ज्यादा होता है दोस्तों as compare to hard gelatin capsule. कितना होता है, सिक्सटी मिनट या कह सकते हैं वन आवर। चलिए ऑप्शन मैच करते हैं। यहाँ पर पहले दिया हुआ हार्ड जिलेटिन का, फिर सॉफ्ट जिलेटिन का। तो यहाँ पर दिया option A one hour and thirty minute, option B thirty minute and one hour, option C fifteen minutes and thirty minutes और option D thirty minutes and fifteen minutes. देखिए फिफ्टीन मिनट्स का तो फंडे ही नहीं है, तो ये दोनों ऑप्शन कैंसिल कर दीजिए। अब इसमें कंफ्यूजन है हमारे पास, चलिए कंफ्यूजन को दूर कर देते हैं हम इसके थ्रू। तो हार्ड जिलेटिन का पहले आएगा कितना, थर्टी मिनट, तो थर्टी मिनट आ गया। सॉफ्ट जिलेटिन का वन आवर सिक्सटी मिनट ये आ गया, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ये बी। अगर मान लीजिए इस क्वेश्चन को करेक्ट आंसर तो ये है, अगर इस क्वेश्चन में क्या कर देते हम, रिस्पेक्टिवली की जगह हम इरिस्पेक्टिवली कर देते, क्या कर देते हम, इरिस्पेक्टिवली, तो आंसर हमारा बदल जाता। इरिस्पेक्टिवली कर देते तो आंसर हमारा बदल जाता, यहाँ पर जो आंसर हो जाता वो हमारा ये हो जाता। क्वेश्चन को थोड़ा सा चेंज कर दें, अगर मान लीजिए एग्जाम में, देखिए क्वेश्चन को रटिएगा नहीं, अगर मान लीजिए एग्जाम में क्वेश्चन थोड़ा सा मॉडिफाइड फॉर्म में दे दिया गया, मान लीजिए इरिस्पेक्टिवली, तो आंसर ये हो जाएगा। रिस्पेक्टिवली के हिसाब से आंसर क्या होगा, बी होगा। चलिए आंसर चेक करते हैं, what is the right answer. Question number six का करेक्ट आंसर चेक करते हैं, करेक्ट आंसर क्या होने वाला है क्वेश्चन नंबर सिक्स का। जी हाँ, करेक्ट आंसर बी, बॉम्बे। तो जैसे कि मैंने आपको बताया था, यदि इरिस्पेक्टिवली होता तो यहाँ पर जो आंसर होने वाला था हमारा क्या होने वाला था, ए आंसर, लेकिन यहाँ पर रिस्पेक्टिवली के फॉर्म में दिया हुआ है, इसलिए आंसर हमारा क्लियरली बी आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Question number seven, sulphur dioxide is used as. Sulphur dioxide का कैप्सूल प्रिपरेशन में क्या रोल रहता है? As a colouring agent, yes, as a colouring agent, या फिर to prevent the bitterness, To prevent the decomposition of gelatin shell और या फिर D none of the above. तो यहाँ पर हमारे पास तीन ऑप्शन है, उसमें से देखते हैं, फिर अगर नहीं होगा तो हम नन ऑफ the above पर जाएँगे। तो सबसे पहला कलरिंग एजेंट। तो कलरिंग एजेंट के बारे में बात करें, सल्फर डाइऑक्साइड कभी कलरिंग एजेंट के जैसे वर्क नहीं करता। कलरिंग एजेंट से डिफरेंट टाइप की डाइज जैसे इंडिगो कार्माइन और क्वानोलिन येलो, इस तरह की डाइज हम यूज करते हैं कैप्सूल सेल में कैप्सूल को डिस्टिंक्ट कलर प्रोवाइड करने के लिए। बिटरनेस को सप्रेस करने के लिए, प्रिवेंशन ऑफ बिटरनेस के लिए आप स्वीटनिंग एजेंट यूज कर सकते हो, सिंथेटिक या नेचुरल जो भी आपका ऑप्शन में हो वो आप सिलेक्ट कर सकते हो। तो यहाँ पर ए ऑप्शन भी नहीं होगा, बी ऑप्शन भी नहीं होगा। सी ऑप्शन को डिस्कस करते हैं। सी ऑप्शन क्या है? To prevent the decomposition of gelatin shell. जी हाँ, सल्फर डाइऑक्साइड जिलेटिन शेल में यूज होता है और जिलेटिन शेल में ये एज आ प्रिजर्वेटिव का काम करता है। यस, किसका काम करता है? प्रिजर्वेटिव का। तो ये आपके शेल, शेल के डिकम्पोजिशन को प्रिवेंट करने का काम करता है। कौन? Sulphur dioxide. Sulphur dioxide वह मटेरियल होता है जो कि आपके शेल के, कैप्सूल सेल के, आपके कह सकते हैं कि आपके जो कैप्सूल सेल मटेरियल को या कैप्सूल सेल को डिग्रेडेशन से प्रिवेंट करता है। इसलिए दोस्तों हमारे पास जो करेक्ट आंसर होने वाला है वो क्या होने वाला है? C answer. चलिए चेक करते हैं करेक्ट आंसर क्या होने वाला है। चलिए, C is the right answer. Question number eight, the ratio of dry gelatin to dry glycerin in soft gelatin capsule. जी हाँ, तो यहाँ पर ड्राई जिलेटिन, जिलेटिन का रोल क्या होता है वो हमें जानना जरूरी है। जिलेटिन जो होता है आपके, अगर जिलेटिन के बारे में बात करें तो जिलेटिन आपका कैप्सूल सेल में फिल्म फॉर्मर का काम करता है। किसका? फिल्म फॉर्मर का। वहीं यदि बात करें ग्लिसरीन, ग्लिसरीन जो होता है वो प्लास्टिसाइजर का काम करता है। ओके, बुक्स में जो लिखा हुआ है वो रेशियो जो लिखा हुआ है dry plasticiser to dry plasticiser to dry gelatin, dry gelatin इस तरीके से लिखा हुआ है। तो यहाँ पर हम देखेंगे जो, जो प्लास्टिसाइजर रहता है, यहाँ पर कौन सा प्लास्टिसाइजर हम लोग यूज कर रहे हैं? ग्लिसरीन। तो जो प्लास्टिसाइजर से आपकी कैप्सूल की सॉफ्टनेस या हार्डनेस डिसाइड होती है। जी हाँ, जब क्या होता है कि प्लास्टिसाइजर लेस कम, लेस अमाउंट में होता है तब आपका कैप्सूल सेल कैसा होगा? हार्ड होगा। कैसा होगा दोस्तों? हार्ड। और जब प्लास्टिसाइजर हाई अमाउंट में होगा तो आपका कैप्सूल सेल सॉफ्ट होता है। ओके, सॉफ्ट होता है। तो बुक्स में ये जो रेशियो दिया हुआ है, अगर आप देखेंगे तो बुक्स में रेशियो दिया हुआ है dry, dry plasticiser to dry gelatin. अगर हम आ, बात करें तो बुक्स में जो दिया हुआ है, sorry, dry plasticiser to dry gelatin, इस तरीके से dry plasticiser to dry gelatin. Yes, तो यहाँ पर अगर हम बात करें जो दिया हुआ है बुक्स में वो उसके हिसाब से अगर देखें प्लास्टिसाइजर का जो कंपोनेंट है, अगर हम बात करें तो कैसा 0.4 रेशियो 1, ठीक है, 0.4 रेशियो 1 है तो हार्ड कैप्सूल प्रिपेयर होगा। 0.4, 0.6 रेशियो टू 1 तो आपका मीडियम सॉफ्टनेस वाला या मीडियम हार्डनेस वाला कैप्सूल प्रिपेयर होगा। और 0.8 रेशियो 1 है तो उस केस में आपका सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल प्रिपेयर होगा। तो हम देखिए सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल तो हम झट से उठा के आंसर सी कर देंगे, लेकिन नहीं, आप क्वेश्चन को पढ़िए। यहाँ पर जो प्रोपोर्शन पूछा गया, रेशियो पूछा गया, वो पूछा गया है dry gelatin to dry glycerin, मतलब उलट हो जाएगा। उलट कैसा हो जाएगा कि सॉफ्ट जिलेटिन के लिए जहाँ पर रेशियो जो होगा वन रेशियो जीरो पॉइंट एट हो जाएगा, ना कि zero point eight ratio to one. हम सबसे पहले क्या करते हैं, जब भी हम क्वेश्चन आता है एग्जाम में, अच्छे से क्वेश्चन को या तो देखते नहीं है, ऑप्शंस को नहीं देखते, तो क्वेश्चन गलत कर देते हैं। बहुत सारे बच्चों ने इस क्वेश्चन का आंसर गलत लगाया, सी लगा दिया, बोलने लगे कि बुक्स में तो, बुक्स में तो दिया zero point, zero point eight ratio to one, लेकिन यहाँ पर दी बुक में क्या दिया हुआ है, dry dry plasticiser to dry gelatin दिया हुआ है यहाँ पर, लेकिन क्वेश्चन में उलट दिया हुआ है। क्या दिया हुआ है क्वेश्चन में, dry gelatin to dry glycerin, dry gelatin to dry glycerin. तो उसके हिसाब से जो आंसर होने वाला जस्ट पलट जाएगा, जस्ट उलट हो जाएगा। कितना हो जाएगा, वन रेशियो जीरो पॉइंट एट। तो मतलब इसके हिसाब से जो आंसर हो जाएगा हमारा डी आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों जो करेक्ट आंसर होने वाला हमारा वो कौन सा है, D is the right answer. चलिए चेक करते हैं हम लोग आंसर, पॉसिबल आंसर क्या है। Yes, D is the right answer. तो दोस्तों इसको ध्यान रखना है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते, आते हैं, identify the salt use for the polishing of capsule. यहाँ पर बात हो रही है, स्पेशली बात करें हार्ड जिलेटिन कैप्सूल की बात हो रही है। हार्ड जिलेटिन कैप्सूल में अलग-अलग स्टेप्स होती हैं। आपने देखा सबसे फर्स्ट स्टेप में आप कैप्सूल सेल फॉर्मेशन होता है, किसका होता है, manufacturing of capsule cell, manufacturing of capsule cell जो आपका पिन मोल्डिंग मेथड से करते हैं हम। फिर उसके बाद, फिर उसके बाद फिलिंग होता है, देन सीलिंग, फिर आपका क्लीनिंग और लास्ट में होता है आपका पॉलिशिंग। तो यहाँ पर पॉलिशिंग एजेंट पूछा गया है, क्या पूछा गया, पॉलिशिंग एजेंट पूछा गया है। तो पॉलिशिंग एजेंट के लिए यहाँ पर अगर देखें तो sodium bicarbonate, starch, ammonium chloride use नहीं किए जाते। यहाँ पर बेस्ट जो पॉलिशिंग एजेंट होता है वो होता है आपका सोडियम क्लोराइड। जी हाँ दोस्तों, करेक्ट आंसर क्या होता है, सोडियम क्लोराइड। सोडियम क्लोराइड जो आपके पॉलिश के लिए कैप्सूल, हार्ड जिलेटिन कैप्सूल की पॉलिश के लिए हम यूज करते हैं, जिससे कारण उस पर एक ग्लॉस आती है, एक स्पेशल टाइप की लस्टर आती है। तो इसलिए यहाँ पर दोस्तों करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, D is the right answer, D is the correct answer.
चलिए आगे चेक करते हैं इसका आंसर क्या हो सकता है पॉसिबल। चलिए तो डी इसका राइट आंसर होना चाहिए। चलिए डी राइट आंसर है, सोडियम क्लोराइड। और ये क्वेश्चन जो आप देख रहे हैं अलग-अलग एग्जाम्स में पूछा गया है, बहुत बार पूछा गया है, तो संभावना है, चांसेस हैं कि आपके आने वाले एग्जाम्स में भी ये क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा। चलिए अब नेक्स्ट आते हैं question number 10, capsule that do not disintegrate in the stomach. Yes, ध्यान दीजिएगा दोस्तों, do not disintegrate in the stomach, stomach में डिसइंटीग्रेट नहीं हो रहा है, लेकिन कहां पर डिसइंटीग्रेट हो रहा है? इंटेस्टाइन में। नॉर्मली अगर कैप्सूल के बारे में बात करें, चाहे हार्ड जिलेटिन कैप्सूल हो या सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल हो या नॉर्मल टैबलेट हो, उसका जो डिसइंटीग्रेशन जो प्रोसेस होती है वो कहां पर होती है? स्टमक में होती है। कहां पर होती है दोस्तों? स्टमक में, नॉर्मल की। लेकिन यहां पर बोला गया है कि स्टमक में नहीं कराना, कहां पर कराना? Small intestine. तो स्मॉल इंटेस्टाइन और स्टमक में एक चीज का बड़ा डिफरेंस होता है दोनों की पीएच में। ये हाईली एसिडिक पीएच होती है किसकी? आपकी स्टमक की। और इसकी पीएच, स्मॉल इंटेस्टाइन की पीएच के बारे में बात करें, ये आपकी न्यूट्रल टू स्लाइटली एल्कलाइन होती है। तो हमें कुछ ऐसा करना पड़ेगा, ऐसा उपाय करना पड़ेगा, ऐसा मेजर करना पड़ेगा जिसके थ्रू आपका जो कैप्सूल सेल है आपका स्टमक में डिग्रेड ना हो, डिसइंटीग्रेट ना हो, कहां पर जाकर हो? स्मॉल इंटेस्टाइन में हो। तो उसके लिए हमें कैप्सूल जो है हमारा कैप्सूल है उस पर स्पेशल टाइप के पॉलीमर की कोटिंग करनी पड़ेगी। वो स्पेशल टाइप का जो पॉलीमर हो, होगा वो कौन सा होगा? आपका पीएच सेंसिटिव पॉलीमर होगा। पीएच सेंसिटिव पॉलीमर क्या होता है? ऐसा पॉलीमर होता है जो कि स्टमक पीएच पर, स्टमक पीएच पर अगर हम बात करें, स्टमक पीएच पर डिसॉल्व नहीं होता, स्टमक पीएच पर डिसॉल्व नहीं होता, कोई इफेक्ट शो नहीं करता, डिसइंटीग्रेट डिसॉल्व नहीं होगा। तो ये क्या होगा कि आपका कैप्सूल इंटैक्ट बना रहेगा और स्टमक में डिसइंटीग्रेट नहीं होगा। लेकिन जैसे ही ये कैप्सूल इस टाइप का capsule coated pH sensitive polymer से कोटेड जो कैप्सूल स्मॉल इंटेस्टाइन में होगा, तो ये क्या करेगा, आपका इसका जो शेल है ये आपका डिसॉल्व होना स्टार्ट हो जाएगा, ये आपका जो कोट है वो डिसॉल्व होना स्टार्ट हो जाएगा, फिर आपका कैप्सूल एक्सपोज हो जाएगा और एक्सपोज होने हो जाने के बाद कैप्सूल बड़ी आसानी के साथ डिसइंटीग्रेट हो जाएगा। तो इस टाइप के मटेरियल को, इस टाइप के पॉलीमर को बोलते हैं हम एंटेरिक पॉलीमर। टैबलेट में भी पढ़ा होगा आपने, क्या बोलते हैं हम? एंटेरिक पॉलीमर। और इस टाइप के एंटेरिक पॉलीमर से कोटेड कैप्सूल को बोलते हैं हम एंटेरिक कोटेड कैप्सूल्स। तो यहां पर सस्टेन्ड रिलीज नहीं होगा option, rectal suppose rectal capsule भी नहीं होगा, सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल भी नहीं होगा। करेक्ट आंसर क्या होगा? Enteric coated capsule. तो दोस्तों यहां पर ऐसा कैप्सूल जो कि स्मॉल इंटेस्टाइन में ड्रग रिलीज शो करे, स्मॉल इंटेस्टाइन में डिसइंटीग्रेशन शो करे, उस टाइप के कैप्सूल को बोलते हैं एंटेरिक कोटेड कैप्सूल्स। तो चलिए करेक्ट आंसर देखते हैं क्या है। B is the right answer.
Next question, the hygroscopic और eutectic substances that can be filled into hard gelatin capsule as adsorbent. तो दोस्तों आपको पता है यूटेक्टिक मटेरियल क्या होते हैं। जैसे सपोज एक मटेरियल, ये दूसरा मटेरियल, ये नॉर्मल रूम टेम्परेचर पर सॉलिड होते हैं, लेकिन जैसे इनको मिक्स कर दिया जाता है ये कैसे हो जाते हैं, लिक्विड हो जाते हैं। हाइग्रोस्कोपिक मटेरियल क्या होते हैं, ये मॉइस्चर को एब्जॉर्ब करते हैं। क्या करते हैं, मॉइस्चर को एब्जॉर्ब करते हैं और एब्जॉर्ब होने के बाद क्या हो जाते हैं, लिक्विफाइड हो जाते हैं। तो यदि मान लीजिए कोई मटेरियल आपका लिक्विफाइड टेंडेंसी का होता है तो उसको, उसकी, उस टेंडेंसी को प्रिवेंट करने के लिए, उसके कारण जो लिक्विफिकेशन हो रहा है उसके कारण कैप्सूल सेल पर हार्मफुल इफेक्ट ना हो उसके, क्योंकि अगर लिक्विफेक्शन होगा तो there will be chances of formation of water, और ये वाटर क्या करेगा, कैप्सूल सेल को सॉफ्ट कर देगा और उस, अ, कुल मिला के बात है कैप्सूल सेल में क्या कर सकता है, ये प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। या फिर ऐसा भी हो सकता है कि हाइग्रोस्कोपिक मटेरियल क्या होते हैं कि कैप्सूल सेल से मॉइस्चर को एब्जॉर्ब कर लेंगे और क्या होगा कि उसको कैप्सूल सेल को ब्रिटल कर देंगे। तो कुल मिला के मॉइस्चर जो है आपका कैप्सूल सेल का डिस्टर्ब हो जाएगा। आपको पता है हार्ड जिलेटिन का मॉइस्चर कंटेंट 13 टू 16% होगा, कम नहीं होना चाहिए, ज्यादा नहीं होना चाहिए। कम होगा तो कैप्सूल सेल ब्रिटल, ब्रिटल हो जाएगा और ज्यादा होगा तो कैप्सूल सेल सॉफ्ट हो जाएगा। तो इसके लिए आपको जो मॉइस्चर है या कह सकते हैं जो मटेरियल आप फिल्ड किया हुआ उसकी मॉइस्चर को मेंटेन करना पड़ेगा। अगर मान लीजिए मॉइस्चर प्रोड्यूस हो रही है, यदि मान लीजिए वो मॉइस्चर एब्जॉर्ब कर रहा है, हाइग्रोस्कोपिक मटेरियल मॉइस्चर को एब्जॉर्ब करते हैं क्योंकि कैप्सूल के अंदर है तो एटमॉस्फेयर से एब्जॉर्ब तो नहीं करेंगे, कैप्सूल सेल से ही एब्जॉर्ब करेंगे। हाँ, लेकिन ये जो मटेरियल यहाँ पे यूटेक्टिक मटेरियल है ये आपस में मिलकर लिक-, अ, वाटर फॉर्मेशन कर सकते हैं, तो इसके कारण कैप्सूल सेल सॉफ्ट हो सकता है। तो हाइग्रोस्कोपिक मटेरियल कैप्सूल सेल को ब्रिटल कॉज कर सकते हैं, ब्रिटलनेस कॉज कर सकते हैं, और ये आपके यूटेक्टिक मटेरियल उसको सॉफ्ट कर सकते हैं। तो इसके लिए इस कंडीशन को मिनिमाइज करने के लिए हमें क्या यूज करना पड़ेगा, एड्सॉर्बेंट यूज करने पड़ेंगे। तो देख सकते हैं यहाँ पर कौन-कौन से एड्सॉर्बेंट होते हैं, oxide of magnesium, magnesium oxide, carbonate of calcium, calcium carbonate, kaolin या डी ऑल ऑफ the above. ये तीनों के तीनों, ये तीनों के तीनों एड्सॉर्बेंट का काम करते हैं और डेफिनेटली इनको हम कैप्सूल में यूटिलाइज कर सकते हैं जब हम हाइग्रोस्कोपिक या यूटेक्टिक सब्सटेंस को हम कैप्सूल में फिल करते हैं। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, D. D is the correct answer. चलिए चेक करते हैं। Yes, D is the right answer. Next question पर आते हैं, which of, which one of the following is correct statement regarding the soft gelatin capsule. Soft gelatin capsule shell may contain methyl and propyl paraben as a preservative. Option B, not suitable for use as a suppositories. Option C, not suitable for ophthalmic ointment. Option D, the manufacturing and filling of medicament are done in separate operation. तो दोस्तों यहाँ पर B option not suitable for used as a suppository.
ये इसको हम कैप्सूल को, कैप्सूल सपोजिटरीज भी आती हैं तो हम कैप्सूल को सपोजिटरी के जैसे यूज कर सकते हैं, तो suitable for use as a suppository, तो ये बी ऑप्शन जो है वो नॉट सूटेबल लिखा हुआ है तो इनकरेक्ट हो जाएगा, सूटेबल होता तो करेक्ट हो जाता। सी ऑप्शन में लिखा है not suitable for ophthalmic ointment. Ophthalmic ointment आपकी सेमी सॉलिड प्रिपरेशन होती है और आपने देखा डिफरेंट टाइप के सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल्स होते हैं, उनमें ऑप्थेल्मिक ऑइंटमेंट को फिल करके हम यूटिलाइज करते हैं, जैसे आपने कुछ एंटीबायोटिक्स के ऑइंटमेंट्स देखे होंगे। तो यहाँ पर सी भी इनकरेक्ट हो जाएगा क्योंकि नॉट सूटेबल लिखा हुआ है। The manufacturing and filling of medicament are done in separate operation. यहाँ पर सेपरेट ऑपरेशन नहीं होते, कंबाइंड ऑपरेशन होता है, साइमल्टेनियस ऑपरेशन होता है। किसमें? आपका, अ, सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल सेल की फिलिंग में। तो यहाँ पर देखिए ए ऑप्शन पर चलते हैं, मिथाइल और प्रोपाइल पैराबेन बेस्ट प्रिजर्वेटिव है जो कि कैप्सूल सेल को माइक्रोबियल कंटामिनेशन से प्रिवेंट करते हैं, उनको फोर रेशियो वन रेशियो में, मिथाइल और प्रोपाइल पैराबेन को फोर रेशियो वन रेशियो में हम फोर रेशियो वन रेशियो में हम यूज करते हैं। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? A is the right answer. चलिए देखते हैं A is the right answer. Question number 13 पर चलते हैं। Which of the following is a water immiscible liquid encapsulated into soft gelatin capsule. इनमें से कौन सा मटेरियल है जो कि वाटर के साथ इमिसिबल है, कौन सा सॉल्वेंट है जो वाटर के साथ मिसिबल है, अ, इमिसिबल है और इसको सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल में फिल कर सकते हैं। Option A ethoxylated sorbitol, option B polyether, option C secondary alcohol and option D chlorinated hydrocarbon. तो जी हाँ दोस्तों, इसका बेस्ट आंसर जो है हमारे पास है वो क्लोरिनेटेड हाइड्रोकार्बन। क्लोरिनेटेड हाइड्रोकार्बन ऐसा वाटर इमिसिबल लिक्विड होता है जिसको हम सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल में फिल कर सकते हैं। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? D. Question number 14, solid fills for hard gelatin capsule frequently contain which of the following excipient as a disintegrant. Disintegrant क्या होते हैं? वह सब्सटेंस होते हैं जो कि कैप्सूल सेल, कैप्सूल को, अ, ब्रेक डाउन कर देते हैं, कैप्सूल सेल को तोड़ देते हैं, कैप्सूल मटेरियल को तोड़ देते हैं, जिसके कारण ड्रग फ्री हो जाती है डिसोल्यूशन के लिए। तो यहाँ पर देखिए ग्लाइडेंट, ग्लाइडेंट क्या करते हैं? फ्लो प्रॉपर्टी को प्रमोट करते हैं, तो ये ऑप्शन तो नहीं होगा। लैक्टोज डाइल्यूएंट का काम करता है, जब ड्रग का कं-, अ, कंटेंट कम होता है, ड्रग का डोज कम होता है, तो उसको, अ, क्या करते हैं, वॉल्यूम मेकअप करने के लिए आप लैक्टोज को यूज करते हो। मैग्नीशियम स्टीरेट, ये ग्लाइडेंट का काम करते हैं, लुब्रिकेंट का काम करते हैं, कैप्सूल फिलिंग में फ्लो प्रॉपर्टी को प्रमोट करते हैं। अब बचता है स्टार्च। जी हाँ, तो यहाँ पर आंसर भी हमारा क्या होगा? स्टार्च। स्टार्च वह मटेरियल होता है जो कैप्सूल में फिल करते हैं एज अ डिसइंटीग्रेंट, जो कैप्सूल के ब्रेकडाउन को क्या करता है, ईज करता है, आसान करता है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? डी। चलिए D is the right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर लास्ट, इस क्वेश्चन का, इस लेक्चर का question last, capsule in which powder are enclosed are made up of. Option A gelatin, option B rice flour, option C fructose and option D dextrose. तो दोस्तों यहाँ पर बड़ा सिंपल सा है कि बहुत सिंपल क्वेश्चन अगर देखें, कैप्सूल में उठाकर देखें तो सबसे के-, सिंपल क्वेश्चन है कि कैप्सूल को, जो कैप्सूल शेल होता है वो किससे बनता है। तो कैप्सूल शेल में डिफरेंट टाइप के कंपोनेंट यूज करते हैं, लेकिन सबसे मेन जो कंपोनेंट होता है वो जिलेटिन होता है, फिल्म फॉर्मर मटेरियल होता है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? A gelatin. Rice flour sachets बनाने के लिए हम यूज करते हैं और फ्रक्टोज डेक्स्ट्रो-, डेक्सट्रोज का एज सच कोई यूज नहीं दिखता कैप्सूल में। चलिए तो दोस्तों इस लेक्चर में कैप्सूल पार्ट फाइव के इस लेक्चर में इतना ही। नेक्स्ट जो लेक्चर हमारा आने वाला है कैप्सूल पार्ट सिक्स, वो लास्ट लेक्चर होगा कैप्सूल के प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस का। तो जल्दी हम मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक अपना बहुत ध्यान रखिए और पढ़ाई करते रहिए। Thank you so much, take care, bye bye.